CBSE worldz में आपका स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम class 10 Mathematics standard इसका 2020 का board paper solve करेंगे और वही क्वेश्चन देखेंगे जो एमसीक्यू बेस्ड है पहले, फिर आगे देखेंगे जैसा टाइम मिलता है। पहले मैंने सोचा था इसको चैप्टर वाइज कराऊंगा, लेकिन अब जो कि एग्ज़ाम करीब है और मिक्स क्वेश्चन रहेंगे तो ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि एक एग्ज़ाम वाला फील आपको इसमें आएगा। ठीक है, अलग अलग चैप्टर्स के क्वेश्चन एक साथ आपको दिखाई पड़ेंगे तो सही रहेगा। तो चलिए इसका सेक्शन ए करेंगे। इसमें जो हमारा क्वेश्चन नंबर 1 टू 10 है ये आपका एमसीक्यू बेस्ड है और 1 मार्क्स का है। तो ये 10 क्वेश्चन हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये एक सेट का है, इसी तरह और भी सेट है, उसकी वीडियो अलग से मैं ले आऊँगा। वहाँ जो बिल्कुल अलग क्वेश्चन होंगे वही डिस्कस होंगे। जैसे यहाँ पर जो क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेंगे, अगर दूसरे सेट में सिर्फ वैल्यू चेंज रहेगी तो उसको नहीं डिस्कस करेंगे क्योंकि उसका कोई फ़ायदा नहीं है। थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन होगा वही डिस्कस होगा। यहाँ तो सारे ही क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेंगे। सारे का मतलब वो जो हमारे टर्म 1 के सिलेबस में है उन्हीं चैप्टर के और उन्हीं टॉपिक के क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस होंगे। ठीक है, तो इसमें पहला क्वेश्चन है आपका सेकंड वाला चैप्टर जो पॉलिनोमियल का है उसका क्वेश्चन है। One of the zeros of quadratic polynomial. ये आपको पॉलिनोमियल दिया है x square plus three x plus k, इसका एक आपको जीरो दिया हुआ है, उसकी वैल्यू है 2। आपको के की वैल्यू बतानी है। तो 2 इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का जीरो है, इसका मतलब ये है कि अगर इसमें हम 2 को पुट कर दें एक्स की जगह तो इक्वेशन हमारी इक्वल टू 0 हो जाएगी। तो x की जगह हम 2 कर देते हैं, एक्स स्क्वायर है यानी टू टू ज़ा फोर हो जाएगा, प्लस थ्री टू ज़ा सिक्स हो जाएगा, प्लस के ये इक्वल होगा हमारा 0 के, ये 10 हो जाएगा, तो के की वैल्यू माइनस टेन हो जाएगी। तो बी ऑप्शन इसका सही है। सेकंड क्वेश्चन है total number of the factors of the prime number is. एक प्राइम नंबर है उसके कितने फैक्टर हो सकते हैं टोटल आपको बताने हैं। तो प्राइम नंबर के दो ही फैक्टर होते हैं, एक वो नंबर खुद और दूसरा आपका 1। ठीक है, जैसे 7 एक प्राइम नंबर है तो उसके फैक्टर क्या होंगे, 1 होंगे, यानी 1 7 को डिवाइड कर देगा कंप्लीटली, और 7 इसका दूसरा फैक्टर होगा, यानी 7 भी 7 को डिवाइड कर देगा कंप्लीटली। ठीक है, तो 1 और 7 इसके फैक्टर होंगे, तो टोटल कितने हो गए, 2 हो गए। सी। इसी तरीके से हर प्राइम नंबर की यही कंडीशन है। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है जिसके जीरोस का सम आपको दिया है माइनस फाइव और उनका प्रोडक्ट दिया है आपको 6। आपको वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बतानी है कि क्या होगी। तो हमें सम और प्रोडक्ट दिया हो तो हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना लेते हैं, यानी पॉलिनोमियल बना लेते हैं। ये आपके सेकंड चैप्टर पॉलिनोमियल का ही है। तो इसकी जो जनरल इक्वेशन होती है वो होती है x square minus alpha plus beta plus alpha beta. ठीक है, x square as it is रहेगा, हमको सम दिया हुआ है कितना माइनस फाइव और बाहर माइनस लगा यानी प्लस हो जाएगा, तो 5 इधर एक्स होगा। ठीक है, तो फाइव एक्स हो जाएगा प्लस अल्फा बीटा प्रोडक्ट हमको दिया है 6, तो ये 6 हो जाएगा। X square plus five x plus six कहाँ है, कौन सा ऑप्शन, ये इसका ए ऑप्शन सही होगा।
फोर्थ वाला क्वेश्चन है, आपको के की वैल्यू बतानी है जहाँ पर सिस्टम ऑफ इक्वेशन ये नो सोल्यूशन। अच्छा, ये तो हमारे क्वाड्रेटिक इक्वेशन वाले चैप्टर का है, तो ये तो अभी हमारे टर्म 1 के सिलेबस में नहीं है, तो इसको हम नहीं देखेंगे, ठीक है, बाद में देखेंगे। फिफ्थ वाला क्वेश्चन है, आपको एच सी एफ और एल सी एम बताने हैं 12, 21 और 15 के। तो हम 12 को लिख सकते हैं टू टू ज़ा फोर, फोर टू का स्क्वायर इंटू थ्री, टू टू ज़ा फोर और फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, इस तरह लिख सकते हैं। 21 को लिख सकते हैं थ्री इंटू सेवन और 15 को हम लिख सकते हैं थ्री इंटू फाइव। एल सी एम के लिए हम सारे पहले अलग अलग जो नंबर हैं उसको लिख लेते हैं। कौन कौन सा नंबर है, एक तो 2 हमारे पास है, दूसरा 3 है और एक 7 है और एक 5 है। मैक्सिमम पावर सबकी लेंगे। यहाँ पर, अ, जो है वो देख सकते हैं 12 में 2 की पावर 2 है, तो यहाँ हम 2 ले लेंगे, बाकी सबकी पावर तो 1 ही है। टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा और सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। इसको मल्टीप्लाई करेंगे 350 और 70, 420 हो जाएगा, ठीक है। एलसीएम हमारा 420 हो गया। एचसीएफ की बात कर लें हम तो उसी को लेंगे जो तीनों में कॉमन होगा, तो 2 तो नहीं है, 3 हमारा सब में कॉमन है, तो बस 3 होगा। एचसीएफ हमारा 3 है, तो कौन सा होगा इसका, सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 6 है, ये तो एपी का है, एपी हमारे फर्स्ट टर्म में नहीं है, सो हम बाद में देखेंगे। सेवन्थ वाला क्वेश्चन भी एपी का है, तो इसे भी हम बाद में देखेंगे। एट्थ वाला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर क्या दिया हुआ है हमारा, डिस्टेंस बिटवीन द पॉइंट, ये हमारा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का है, तो ये हमारे सिलेबस में इसे हम देखेंगे। आपको दो पॉइंट्स दिए हुए हैं, इसके बीच की डिस्टेंस आपको बतानी है, तो हम डिस्टेंस फॉर्मूला लगाएंगे, यानी क्या होता है, under root x two minus x one इसका whole square plus y two minus y one इसका होल स्क्वायर। तो ये हमारा पूरा क्या होगा, एक्स वन होगा, और ये अकेले जो कॉमा लगा के ज़ीरो है ये हमारा वाई वन होगा। यहाँ पर देखो कॉमा से पहले ये हमारा एक्स वन होगा और ये पूरा टर्म हमारा, सॉरी ये एक्स टू होगा और ये हमारा वाई टू होगा। तो एक्स टू हमारा ज़ीरो है, तो ज़ीरो माइनस ये एक्स वन वाला टर्म हम पूरा लिख देंगे ए कॉस थीटा, अब पहले माइनस है तो यहाँ प्लस भी माइनस हो जाएगा बी साइन थीटा, ठीक है, इसका whole square plus y two हमारा क्या है, a sine theta minus b cos theta, और वाई वन तो हमारा ज़ीरो है तो लिखने को मतलब नहीं, इसका स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। अब इनका माइनस बाहर कॉमन चला जाएगा और स्क्वायर हो जाएगा, तो ये कोई मतलब नहीं है इसका माइनस का, तो ये भी प्लस ही हो जाएगा, ठीक है। अब स्क्वायर कर देंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, वही वाला फॉर्मूला लगा के, a square cos square theta plus b square sine square theta plus two a b sine theta cos theta plus, अब इसको हम सॉल्व करेंगे, ये क्या हो जाएगा, a square sine square theta plus b square cos square theta minus होगा क्योंकि बीच में माइनस का साइन है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये वाली आइडेंटिटी लगेगी यहाँ पर, तो two a b sine theta कॉस थीटा, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पर ये माइनस में है, ये प्लस में है, तो इसका तो काम तमाम हो गया। ए वाले टर्म को एक साथ हम लिख लेंगे, ये हो गया और एक ये हो गया, और बी वाले को हम एक साथ लिख लेंगे, ठीक है। तो ए वाले को एक साथ लिखेंगे मतलब ए को हम कॉमन ले लेते हैं, तो ये हमारा कॉस स्क्वायर थीटा हो गया, प्लस ये वाला लेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, ये साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, प्लस इस तरीके से बी स्क्वायर ले लेंगे तो यहाँ पर हमारा साइन स्क्वायर थीटा बचेगा और यहाँ पर कॉस स्क्वायर थीटा बचेगा, कॉस स्क्वायर थीटा। तो sine square theta plus cos square theta ये वन होता है, तो ये भी वन हो जाएगा और ये भी हमारा वन हो जाएगा, तो बचेगा A square plus B square. लेकिन ये पूरा हमारा रूट था तो रूट भी रहेगा, under root A square plus B square, इसका सी ऑप्शन सही है। नाइन्थ वाला क्वेश्चन देखते हैं। एक पॉइंट है पी के कॉमा जीरो, ये डिवाइड कर रहा है एक लाइन सेगमेंट को जो कि ज्वाइन कर रही है। एक पॉइंट ए है टू कॉमा माइनस टू और दूसरा पॉइंट है B minus seven comma four. Ratio आपको दिया है वन इस टू टू, तो के की वैल्यू आपको बतानी है। तो इसके इस तरह के क्वेश्चन करने के मैंने एक शॉर्ट ट्रिक आपको बताई थी, चाहे आप एक्स को पकड़ लो या आप वाई को पकड़ लो, लेकिन यहाँ पर देखो हमको क्या निकालना है, के निकालना है। तो के किसकी वैल्यू है, यहाँ पर एक्स की वैल्यू है, क्योंकि वाई तो हमारा जीरो दिया हुआ है, तो सबको एक्स को ही पकड़ेंगे हम। यहाँ पर हमने एक्स ले लिया, इसका एक्स ले लिया, ठीक है, यही तीनों है। तो ये पहला वाला पॉइंट है हमारा फर्स्ट वाला, और ये हमारा सेकंड वाला पॉइंट है। तो जो रेशियो दिया है, पहला वाला रेशियो दूसरे वाले पॉइंट के साथ जाके मल्टीप्लाई होगा, यानी वन मल्टीप्लाई होगा माइनस सेवन से, और बीच में यहाँ प्लस का साइन लगेगा। दूसरा वाला रेशियो वो पहले वाले पॉइंट के एक्स से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। एक्स हम देखें, वाई को आप भूल जाओ, तो इसकी वैल्यू क्या है, टू दी हुई है, यानी टू इंटू टू ये हो गया। और रेशियो का सम जो वन और टू है इसका सम डिवाइड कर देंगे, वन प्लस टू थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, minus seven plus four upon three, minus three by three, इसकी वैल्यू माइनस वन हो गई, तो डी ऑप्शन इसका सही होगा। यही हमारी के की वैल्यू है। टेंथ वाला क्वेश्चन देखते हैं, आपको पी की वैल्यू बतानी है। पॉइंट दिए हुए हैं A three comma one, B और सी इस तरह पॉइंट दिए हैं, और ये कह रहा है कि ये कोलिनियर है, यानी ये तीनों पॉइंट एक ही लाइन में आ रहे हैं। तो इसका तो एक तरीका ये है कि आप ए बी निकाल लो, बी सी निकाल लो और ए सी निकाल लो, फिर A B plus B C बराबर होगा ए सी के, वहाँ से इक्वेट करके पी की वैल्यू निकाल लो, जो कि बहुत लंबा हो जाएगा। दूसरा तरीका भी है ट्राइंगल का एरिया निकाल के। अब एरिया ऑफ ट्राइंगल का जो फॉर्मूला है वो आपके सिलेबस में नहीं है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की अगर हम बात करें, लेकिन यहाँ पर आपको एमसीक्यू बेस्ड आना है, तो कौन सा मेथड यूज़ कर रहे हो ये मतलब नहीं है, बस आपका आंसर आना चाहिए। तो वो वाला फॉर्मूला भी आप याद कर लोगे तो आसानी से निकल आएगा, क्योंकि देखो ट्राइंगल क्या होता है, तीन पॉइंट से मिलके बना होता है, लेकिन कंडीशन ये होती है कि वो तीनों एक लाइन में नहीं होना चाहिए, वरना एरिया, वरना ट्राइंगल नहीं बनेगा।
अगर ये तीन पॉइंट है हमारे पास, एक ही लाइन में है, तो ट्रायंगल नहीं बनेगा, फिर ये एक लाइन बन जाएगी। यानी उस केस में एक ऐसा ट्रायंगल बनेगा जिसका एरिया ज़ीरो है। तो एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, चलिए इसको हम लगाते हैं, वो भी आपका याद हो जाएगा, बहुत आसान तरीका है। देखो कैसे याद होगा, आपको लिखना है यहाँ पर वन, टू और थ्री, ठीक है, और ऐसे क्लॉकवाइज हम चलेंगे, वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद वन, बस इतना याद हो गया तो आपका काम हो गया। पहले हम चलेंगे वन से स्टार्ट करेंगे तो वन टू थ्री इस तरह से हम चलेंगे, यानी वन टू थ्री। दूसरे केस में हम टू से स्टार्ट करेंगे, देखो ऐसे ही चलना है, टू थ्री, इसके बाद क्या होगा, वन आ जाएगा, टू थ्री वन हो गया। तीसरे केस में हम थ्री से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, तो थ्री वन और टू आ गया, यानी थ्री वन और टू। अब देखो एरिया का फॉर्मूला क्या हो गया, बहुत आसान है, वन बाई टू हमने लगा दिया, बस इसके आगे क्या होगा, हमें पहले वन लिखना है तो एक्स वन हो जाएगा और ब्रैकेट के अंदर वाई के टर्म होंगे टू और थ्री, यानी y two minus y three, ठीक है, ये हो गया। प्लस अब क्या पहले है टू है तो एक्स टू ले लेंगे, ब्रैकेट के अंदर वाई का होगा थ्री और वन, यानी y three minus y one, ठीक है, प्लस एक्स थ्री हो जाएगा, यहाँ वन और टू अंदर रहेगा, यानी y one minus y two, ठीक है, ये हो गया। इसे कई बार लिखोगे तो याद भी हो जाएगा। तो पॉइंट्स अगर कोलिनियर है तो ऐसा ट्रायंगल बनेगा जिसका एरिया जीरो होगा, तो इक्वल टू जीरो कर देंगे, एक्स वन की वैल्यू हम रख देंगे, ये क्या है थ्री है, तो वन बाई टू हो गया हमारा, ये थ्री हो गया। वाई टू और वाई थ्री क्या है, पी और माइनस फाइव, यानी पी और यहाँ बीच में माइनस है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, P plus five plus X two क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पर फाइव हो जाएगा, वाई थ्री हमारा माइनस फाइव है और माइनस और वाई वन हमारा क्या है वन है, ठीक है, प्लस एक्स थ्री की वैल्यू हमारी यहाँ पर सेवन है और वाई वन हमारा क्या है वन है, माइनस वाई टू क्या है हमारा पी है, ठीक है, ये इक्वल होगा हमारे जीरो के, टू उधर चला जाएगा जीरो हो जाएगा। बस इसको कुछ नहीं करना, सॉल्व करना है, मल्टीप्लाई कर लोगे three P plus three five fifteen हो जाएगा और ये माइनस माइनस यहाँ प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा फाइव हो जाएगा, प्लस सेवन हो जाएगा, माइनस सेवन पी। इसको आप सॉल्व करोगे तो पी की वैल्यू आपकी आ जाएगी माइनस टू, तो इसका ए वाला ऑप्शन सही होगा। तो यहाँ आकर हमारे इस पेपर के एमसीक्यू बेस्ड वाले क्वेश्चन हो गए, क्योंकि टेन ही थे, टेन हमने कर लिए हैं। और दूसरे सेट की वीडियो मैं अलग से बना दूंगा। इस तरह की और वीडियोस आप playlist विजिट करके देख सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर ना मिले तो मुझे कमेंट कर देना, मैं लिंक आपको शेयर कर दूंगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। उसके बगल में एक बेल का आइकन होगा, उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देंगे तो जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you.